आज हम लोग applied Mechanics में जो मशीन चैप्टर पढ़ रहे थे उसका दूसरा लेक्चर देखेंगे। और ये लेक्चर इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे छोटे न्यूमेरिकल हर बार बनते हैं। आज के सेशन में क्या क्या कंप्लीट करने की कोशिश है जरा उसको भी देख लीजिए। पहले हम लोगों ने क्या क्या पढ़ रखा था जरा उसको बता दूं मैं। ये सब तो खत्म हो चुकी है चीज़ें। ये सब कुछ बच्चे बहुत डिस्टर्बिंग है, कंफ्यूज हैं कि वो किताब हमको उठा के दिखाते हैं कि सर ये हमारा सिलेबस है, ये पूरा नहीं हुआ है। बेटा तुम्हारी किताब पुरानी भी हो सकती है, कोई दूसरा पब्लिकेशन छापेगा तो वो अलग हो सकता है। तुम लोग सिलेबस अभी तक देखना नहीं सीखे तो इसका मुझे दुख है। मैं ये रोज जो दिखाता हूँ उसको देखते क्यों नहीं तुम लोग? ये मैं क्या दिखा रहा हूँ, ये मैं तुम्हारे बोर्ड का सिलेबस दिखा रहा हूँ। तो कृपया करके किताब मुझे मत भेजा करिए। और ये शुरू में जो दो मिनट में बोलूंगा ये स्किप कर दोगे तुम, इसको तो भगाना है तुमको, ये तो बात सुननी नहीं, और जब सुनोगे नहीं तो हमेशा परेशान रहोगे। तो पहली बात कि बिना वजह के फालतू। अब बताइए, इसमें चैप्टर केवल छह है, सिलेबस में आपके छह चैप्टर दिए हैं। किताबों में कोई उसी को आठ बना दिया है, कोई नौ बना दिया है, और जो इसमें मेंशन है वो पीडीएफ भी आपको दी गई है, लेकिन इसको नहीं सुनना है। पहले वीडियो में सिलेबस डिस्कशन किया गया, उसको भी नहीं सुनना है। तो ये सब तरीके आप छोड़िए। शुरुआत से अगर देख रहे हैं तो आप देखिए, तीसरा चैप्टर हो गया, चौथा इसी में नीचे आपका है, चौथा आपका friction है, पांचवा सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, और छठवां चैप्टर आपका मशीन है। समझ में आ रही बात? बस इतने ही सिलेबस है आपका। इसके अलावा यदि आप कुछ सुन रहे हैं, समझ रहे हैं, तो पता नहीं कहाँ से आप देख रहे हैं। ठीक है, आप इसको समझ लीजिए, ये Simple Machine है। अब Simple Machine में आप एक चीज जानिएगा, यहाँ पे हम लोगों ने डेफिनेशन ऑफ effort पढ़ लिया, velocity ratio पढ़ लिया, mechanical advantage पढ़ लिया, efficiency ऑफ ए मशीन पढ़ लिया, रिलेशनशिप्स पढ़ लिया, लॉ ऑफ मशीन को आज पढ़ना है, लॉ ऑफ मशीन को। लेकिन लॉ ऑफ मशीन पढ़ने से पहले ये रिलेशनशिप में कुछ चीजें जो है, जैसे mechanical advantage में और velocity ratio में रिलेशन पढ़ लिया, लेकिन कुछ रिलेशन आज हमको देखने हैं, उसके बाद हम लोग इनके बारे में पढ़ेंगे। और ये सिंपल और compound machine के बारे में मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। ideal machine क्या होती है, जिसका velocity ratio जो है और mechanical advantage सेम होते हैं, इसमें फ्रिक्शनल लॉस नहीं होता है। उसके बाद हम लोग बात करेंगे पहले ये जो लॉ ऑफ मशीन है ना, उसको पढ़ने से पहले मैं effort lost in friction और Load lost in friction, ये दो टॉपिक मैं आपको अभी पढ़ाऊंगा। मैंने कहा ना कि सीक्वेंस इधर उधर होगा, कुल मिला जुला करके यहां तक का टॉपिक कुछ हो चुका है और जो बचा है वो आज के लेक्चर में ये खत्म हो जाएगा। यहां से जो टॉपिक स्टार्ट होगा ये आपके आज के लेक्चर के बाद ही हो पाएगा। आज के लेक्चर में यहां तक खत्म हो गया। अलग की बात है कि हम लोग इसको पहले पढ़ने वाले हैं, फिर लॉ ऑफ मशीन को पढ़ने वाले हैं, फिर mechanical advantage की maximum वैल्यू और efficiency. इतना पढ़ने के बाद कोशिश रहेगी कि न्यूमेरिकल भी हो जाए। यदि न्यूमेरिकल नहीं हुआ तो अगले लेक्चर में। इतना टॉपिक जो है वो केवल मशीनों की परिभाषा मात्र है। ठीक है, इसके बाद का ये टॉपिक मशीनों के बारे में है, जैसे पुली वोली मशीनें हैं। तो अब आइए हम लोग देखते हैं। इसमें सबसे पहले हम लोग को यहाँ पर क्या पढ़ना है, तो सबसे पहले हम लोग पढ़ने वाले हैं आपका आज इसमें जो टॉपिक था ना, ये क्या था, effort loss in friction और Load loss in friction, ये दोनों टॉपिक आज हम लोग को पहले पढ़ना है। तो हेडिंग बना लीजिएगा हम लोग का, effort lost in friction, effort lost in friction, friction and and दूसरा Load lost in friction है, तो उसको बाद में, पहले effort लॉस है। आप एक तरीके से समझ लीजिए, मैंने पिछले वीडियो में बताया था आपको कि ideal machine क्या होती है, ideal machine क्या होती है और रियल मशीन क्या होती है। थोड़ी सी परिभाषा रिपीट कर दूं, ideal machine वो है कि आपने इधर से जितना उसको इनपुट दिया उतना ही आपको आउटपुट मिल गया, हंड्रेड परसेंट efficiency है, बीच में कोई लॉस नहीं हुआ। कहेंगे सर ये सब क्या आप बता रहे हैं, मैं आप अभी धीरे धीरे मशीनों को और अंदर से आप समझेंगे तो आप पाएंगे हर जगह पर कोई भी मशीन में आप जितना इलेक्ट्रिक देते हैं, क्या फैन पूरा का पूरा आपको मैकेनिकल एनर्जी दे देता है? नहीं देता है, कुछ एनर्जी लॉस होती है। तो हर उपकरण, हर मशीन जितना आपसे इनपुट लेती है हंड्रेड परसेंट आपको वापस नहीं करता है। उसी को कहते हैं कि उस जितना ज्यादा वो वापस कर दे उतना ज्यादा वो एफिशिएंट कहा जाएगा। और आइडियली कोई ऐसी मशीन होती नहीं है। आइडियल का मतलब होता है आदर्श, और आदर्श जैसी कोई चीज नहीं होती कहीं भी। तो बहुत बहुत कम हो सकता है अंतर हो, हो सकता है efficiency लगभग निन्यानवे परसेंट हो, लेकिन होगा जरूर दिक्कत, ये तय है, होगा जरूर दिक्कत, ये तय है, यानी लॉसेस तय है। तो वही लॉस जानना है कि कोई भी, अच्छा लॉस अलग अलग तरीके के हो सकते हैं। तो हम लोग जब लोड उठाने वाली मशीनों की बात करते हैं या सिंपल मशीन की बात करते हैं तो बेसिकली हम लोग बात करते हैं फ्रिक्शनल लॉस की। फ्रिक्शनल लॉस की तो फ्रिक्शनल लॉस का मतलब एक मशीन, जो बड़ी बड़ी मशीनें आप मैकेनिकल वाले लोग देखेंगे, सिविल वालों के आगे कम मिलने वाली मशीनें, लेकिन मैकेनिकल वाले लोग जब मशीनें देखते हैं तो वो जब मशीनें एक दूसरे पर चलती हैं, फिसलती हैं, घिसती हैं, तो उसमें से हीट जनरेट होती है। तो जैसे आपने मशीन को कुछ ऊर्जा दी तो वो कुछ हीट में, कुछ साउंड में एनर्जी उनका लॉस होता है और कुछ ही एनर्जी आउटपुट के रूप में आपको मिल पाती है। तो अक्सर friction ही कारण होता है हीट और साउंड दोनों का। हीट और साउंड दोनों का कारण friction ही होता है। जितना ज्यादा कोई चीज घिसेगी मशीन के कल पुर्जे, उतना ही ज्यादा हीट भी निकलता है उससे, और उतना ही ज्यादा उसमें से सनसनाहट या आपका आवाजें भी निकलती हैं। समझ गए बात को? तो जो लॉसेस होते हैं वो बेसिकली कौन से लॉसेस होते हैं, तो वो फ्रिक्शनल लॉसेस होते हैं। तो फ्रिक्शनल लॉसेस की वजह से, क्या स्पेलिंग लिख, effort loss in friction actually. तो जब फ्रिक्शनल लॉसेस की वजह से मैं बात करता हूं कि किसी मशीन पर आपने कुछ काम किया, यानी कुछ आयास लगाया, उस पर effort लगाया कुछ, तो effort आप जितना लगाएंगे ना कुछ effort फालतू चला गया, जो बचेगा, जो कुछ effort फालतू चला गया और जो दूसरा बचेगा वो बचेगा आपका आइडियली effort जो उसको मिला। हमने तो लगाया 10 किलोन्यूटन, लेकिन घिस घिसा के उस तक पहुंचा 8 किलोन्यूटन, तो ये 2 किलोन्यूटन का लॉस जो है वो फ्रिक्शनल लॉस है। और जो हमने लगाया पी, वो वो हमारा एक्चुअल लगाया गया प्रयास है पी, मतलब हमने जो लगाया, रियल machine तो ऐसे ही होती है, रियल machine में तो हम पी लगाएंगे, लेकिन आई उसको जो मिला वो मिला कुछ अलग चीज, आइडियली उस तक पहुंचा वो। इस हिसाब से जब हम लोग effort loss in friction की बात करेंगे तो हम लोग सबसे पहले मानेंगे, सपोज कर लिया हमने, यहाँ पर हमने सपोज कर लिया, यहाँ पे माना या लिखे सपोज, या हिंदी वाले लोग लिख लेंगे माना। माना माना क्या है, तो यहाँ पे P हमने लिखा, P, P जो है ना वो रियल, रियल मतलब वास्तविक effort है, रियल effort है। P को हमने क्या माना यहाँ पर, real effort, real effort. P को हमने क्या माना, रियल effort, ठीक है ना। P डैश क्या है, ideal effort, ideal effort, ideal मतलब एक machine जो आइडियल होती है उसका effort है। और पी एफ को हमने मान लिया effort, effort loss, effort loss, यानी जो व्यय हो गया आपका, किया गया प्रयास जो बेकार गया वो है। तो कहेंगे सर तो रियल effort ज्यादा होगा कि आइडियल? यार किसी machine को अगर तुम काम कर रहे हो तो रियल में तुम ज्यादा effort लगाते हो और उस तक effort जो मिलना चाहिए था वो मिलता है ना, वो कम मिलता है। यानी एक चीज तो क्लियर रखना कि जो लॉस होता है पीएफ वो होता है पी माइनस पी डैश। तो यहां ध्यान रखना कि पी डैश हमेशा कम रहता है, पी डैश हमेशा क्या रहता है, पी डैश हमेशा क्या रहता है, कम रहता है किससे, पी से। ये बात, दो बातें आपको ध्यान रखनी। Then तब ऐसा होगा, यदि हमने ऐसा माना है तो ये निश्चित रूप से ऐसा होगा। कहेंगे सर ये तो आपने बता दिया कि ये फॉर्मूला है, लेकिन ऐसे ही तो लिखेंगे नहीं। जब आपको यही चीज machine में नापनी होती है ना कि एक्चुअली effort लॉस कितना हुआ है, आप कैसे नापेंगे कि कितना घर्षण में गया, तो आप ये देख लीजिए कि आप लगाए कितना और ये देख लीजिए कि machine को मिला कितना। तो लगाया हुआ तो नापा जा सकता है, लेकिन machine को मिला हुआ नापने के लिए सीधे नहीं नाप सकते। machine तो काम कर देगी, वो बताएगी कैसे, बता रहा हूं कैसे बताएगी। machine में कुछ और चीजें हैं जो हम नाप सकते हैं जिसकी वजह से ये पी डैश निकल सकता है। पी डैश निकालने के लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, तो then ये होगा। यहां पर ये बात लिखने की जरूरत नहीं थी, इसको चलिए मैं यहां लिख देता हूं, ये कम होता ही है, यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि P जो होता है वो हमेशा ज़्यादा होता है किससे, P डैश से, या P डैश कम होता है P से, बात एक ही है, ठीक है ना। ये दो बातें आप जानें। हम जानते हैं, यानी यहाँ लिखेंगे हम जानते हैं या we know that, we know that, हम क्या जानते हैं, हम जानते हैं कि किसी मशीन की स्थितियां दो हो सकती हैं। एक स्थिति ये हो सकती है कि मशीन में घर्षण लग रहा हो, और एक स्थिति हो सकती है कि मशीन में घर्षण ना लग रहा हो। यही बात ना। तो मैं कहूंगा पहली बात कि घर्षण ना लग रहा हो, तब के केस में क्या होगा, in case of, in case, in case of ideal machine, ideal machine, क्योंकि ideal machine के केस में हम लोग ऐसा मान सकते हैं कि भाई ideal machine के केस में हम लोग जानते हैं कि जो mechanical advantage होता है, mechanical advantage वो velocity ratio के बराबर होता है। क्योंकि याद करिए mechanical advantage divided by velocity ratio, यही क्या था, efficiency जो वन हो गया था, वहीं से आ गया था mechanical advantage बराबर velocity ratio. ये बता चुका हूं, कुछ फॉर्मूले पीछे वाले लेक्चर अगर आप देखे होंगे तभी समझ में आ रहे हैं। यहां से भी हम mechanical advantage लिखें तो ये होता है ideal machine द्वारा उठाया गया भार W, बात समझ रहे हैं ना, ये ideal machine द्वारा उठाया गया भार है जो हमने उठाया मशीन से, ठीक है ना, और इस पर लगाया गया प्रयास जो है वो पी, ये mechanical advantage हुआ। और यहाँ पर वीआर का रेशियो क्या होता है, उसको वीआर ही रहने देते हैं, वो आयास द्वारा चली गई दूरी और भार द्वारा चली गई दूरी का अनुपात होता है। तो यहां से हमको पता चलता है। अब एक बात बताइए, मशीन आइडियल है ना, मशीन आइडियल है तो इसका मतलब हुआ कि अब भाई ideal machine द्वारा उठाया गया भार, और इस समय इसको हम लोग माने हैं पी डैश। कैसे, ideal machine के केस में mechanical advantage बराबर होता है velocity ratio, और mechanical advantage W बाई क्या होगा, पी डैश, क्योंकि पी डैश ही ideal machine का effort है। यहां से हम लोग पी डैश यदि निकालेंगे तो आएगा W, इसको उधर भेजिए और वी आर को नीचे लाइए, W बटे velocity ratio, ये पी डैश की वैल्यू आई। इसलिए हम लोग कह सकते हैं, इसलिए क्या कि पी एफ यानी frictional loss is equal to हम लोग जानते हैं पी माइनस पी डैश की ये वैल्यू वैल्यू हम लोग यहाँ पुट करेंगे तो पी डैश की वैल्यू आ जाएगी W अपॉन वेलोसिटी। यही होता है फ्रिक्शनल लॉस का फॉर्मूला, फ्रिक्शनल लॉस यही तो हमसे पूछा था, हमसे यही तो पूछा था यहाँ पे effort lost in friction, यानी आपका जो effort लॉस्ट है friction की वजह से वो पीएफ है, तो वो होगा एक्चुअल। अब ये पी इसमें क्या है, तो याद करिए ये हमने कहा था ना कि आप इसमें से क्या क्या निकाल सकते हैं। तो ये तो याद करिए पी क्या था, आपने जितना आपने जितना लगाया गया एफर्ट था, ये आप खींचेंगे जान जाएंगे। डब्लू जो भार उठा हुआ आप जान जाएंगे। velocity ratio machine का क्या होता है, तीनों चीजें आप जानते हैं। ये लगाया गया भार है, हम जानते हैं कितना हम लगाए हैं। उधर से जब गए तो हम जब लगा रहे थे तो आयास हमारा कुछ दूरी चलेगा, प्रयास कुछ दूरी, आ, वो भार कुछ दूरी चलेगा, तो उससे velocity ratio हम निकाल लेंगे। आ कितना लोड उठा है वो भी निकाल लेंगे। तो जब ये तीनों चीजों पता चलेंगी तो फ्रिक्शनल लॉस हमको अपने आप पता चल जाएगा। बात समझ में आ गया ना। ये रियल machine का effort है, effort सॉरी हाँ रियल machine का effort है, यानी effort of effort of क्या, रियल रियल machine. ये रियल machine का क्या है, effort है। इससे हम लोग को पता चल गया कि रियल machine का effort यदि हमने उस पर पी लगाया तो कुछ उसमें से घटेगा, वो पी डैश है। पी डैश क्या था यार, अगर वो machine में फ्रिक्शनल लॉस नहीं होता पीएफ, तो पी पी डैश आपस में बराबर होते। आप सोचो ये इस पीएफ नहीं होता, ये जीरो होता, यानी हमने यहां से लगाया कोई लॉस नहीं हुआ, तो जितना प्रयास लगाते उतना ही लोड भी उठ जाता या उतना आयास वहां लग जाता। लोड क्या उठते छोड़ो, लोड नहीं उठ जाता, उतना ही आयास वहां तक पहुंचता, मेरा effort बिना लॉस के वहां तक पहुंचता। तो मैं इस लॉस को अगर जीरो कर दूं तो P बराबर P डैश हो जाएगा। तो उस समय फिर ये ideal machine हो जाएगी, क्योंकि ideal machine के लिए पीएफ क्या होता है, जीरो। बात समझ में आई यहाँ पे। तो कहने का मतलब है हमें निकालना था फॉर्मूला, वो हमने निकाल दिया है। आइए है effort loss in friction का फॉर्मूला। लेकिन यहीं पर एक चीज थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा, effort किसमें ज्यादा लगा, effort किसमें ज्यादा लगा, तो कहेंगे effort ज्यादा लगाना पड़ता है रियल machine में, जबकि वहां तक जो effort ideal पहुंचता है वो कम होता है। लेकिन जब भार उठाने की बात करेंगे हम, तो रियल machine में भार कम उठ पाता है, जबकि आइडियल में भार ज्यादा उठता। ideal machine जो होती उसमें कोई लॉस नहीं होता तो वो ज्यादा भार उठाती। देखो आइडियल एक इमेजिनरी machine है, तुमको ये मानना पड़ेगा कि ideal machine वो होती है जब एक में ना भार को फिक्स किया गया है, इसमें वेट क्या है फिक्स किया गया है, तो देखा गया कि प्रयासों में क्या अंतर हुआ। तुम थोड़ा सा अभी मैं ज्यादा बोलूंगा ना तो कंफ्यूज हो जाओगे, छोड़ दो, जितना समझ में आया उतना समझो, तुम्हारा काम इतना ही था, ठीक है। लेकिन मैं तुमको एक बात बता दूं, रियल machine एक इमेजिनरी machine है जिसमें तुलनात्मक रूप से प्रयास लगाने पर वो पूरा प्रयास machine तक पहुंचता है, वो ideal machine है। लेकिन जब रियल machine की बारी आती है तो हम प्रयास लगाते हैं, प्रयास कम होके पहुंचता है वहां पे, तो इसका मतलब प्रयास में कमी आती है। लेकिन जब भार की बात करते हैं तो भार में कमी नहीं आएगी, रियल मशीन में उल्टा हो जाएगा। कैसे हो जाएगा कि रियल मशीन भार कम उठा पाती है। हम सोचते हैं कि यार आइडियल होता तो ये पूरा उठाता, लेकिन आइडियल वाले का जब प्रयास ही पहले से कम हो गया, आइडियल से कुछ बाहर आ रहा था, रियल होने की वजह से लॉस हुआ, तो कम ना भार उठा पाएगा, यानी रियल मशीन भार कम उठा पाती। प्रूफ भी कर देते हैं कैसे। पहले ये पता चला कि आयास किसमें ज्यादा लगता है, यानी एफर्ट किसका ज्यादा होता है, तो कहेंगे एफर्ट ज्यादा होता है रियल आ, उसमें रियल मशीन में, और आइडियल में एफर्ट कम पहुंच पाता है। लेकिन यही चीज हम लोग अगर बात करें यहाँ पे अगला क्या आ, आपका ये था ना, देखिए आपका ये वाला top effort lost in friction देख लिए, अब लोड लॉस्ट इन friction, अब हम लोग का अगला हो जाएगा load load lost in friction. Friction में कितना लोड का लॉस्ट होगा। एक एक चीज मैं आपको बता दूं, जब मैं आपको बहुत कुछ ज्यादा बता रहा हूं तो कोशिश करिए कि उसका जितना परसेंट आप गेन कर पाए उतना करिए, और उतना ही काफी होगा, क्योंकि थोड़ा सा बताऊंगा एकदम समझ में आ जाएगा, हाँ हाँ सर एकदम क्लियर है बेटा, ठीक है समझ में आए तो मैं, मेरा थोड़ा वाला काम तो मैं कर दिया हूँ, लेकिन थोड़ा जब ज्यादा बोलता हूँ तो कुछ लोग समझ पाएंगे कुछ लोग नहीं, लेकिन उससे कोई दिक्कत नहीं आएगी आपके लिए। तो जितना समझना था आप समझ गए, और वही सिंपल था, वही फार्मूला बस बनाना। अब इसी तरीके से यदि हम लोड की बात करें, यानी लोड लॉस की बात करते हैं, तो हम लोग उसी तरीके से कहेंगे कि एक रियल मशीन, जैसे इसमें हमने क्या लिखा था, इसमें हमने क्या लिखा था कि भाई इसमें हमने सब कुछ माना कि पी रियल एफर्ट है, तो उसी तरीके से W को यहां पर हम लोग मान लेते हैं, सपोज हमने कर दिया, सपोज हमने यहां पर मान लिया कि W क्या है, W क्या है आपका जो रियल लोड है वो है रियल लोड। रियल लोड ना कहो, W को कहो ideal, W ideal load, ideal load है W। Ideal load को W I से या W डैश लिखा लो, चलो। और W क्या है, रियल लोड है। और WF क्या है, lost in, lost in load है, load due to friction, lost in load due to friction. तो अब इसमें भी वही संबंध हमको निकालना पड़ेगा, लेकिन इस बार एक बात होगी, देन देन अब एक इस बार एक बात कंफर्म होगी, क्या कि जो ये आइडियल लोड मशीन जो उठाती है, रियल मशीन उससे कम ही लोड उठा पाती है। यानी इस केस में यहां पर निश्चित रूप से जान लीजिए कि W डैश जो होगा वो बड़ा होगा किससे, क्यों, रियल लोड, एक एक मशीन बिल्कुल लॉस किए बिना कोई लोड उठा रही है, बिल्कुल लॉस किए बिना कोई लोड उठा रही है, तो ज्यादा लोड उठाएगी।
सारी ऊर्जा तो लोड उठाने में लगा दी। आज जो मशीन थोड़ा लॉस करेगी कम लोड उठा पाएगी नहीं, आज जो लॉस करेगी वो रियल मशीन, वो कम लोड उठा पाएगी। तो रियल मशीन कम लोड उठाती है और ideal machine ज्यादा लोड उठाती है, इसलिए ideal machine द्वारा उठाया गया भार ज्यादा है और रियल मशीन द्वारा उठाया गया भार कम है, क्योंकि ये इसने, इसने ना कोई लॉस नहीं किया, ideal machine ने कोई लॉस नहीं किया है, उठाया है, और रियल वाले ने थोड़ा अपनी क्षमताओं में, अरे भाई friction के कारण इसका प्रयास ही घट जाता है, तो ये लोड कम उठा पाती है। समझ गए कि क्यों ऐसा लिखा हूं? इसमें डब्ल्यू डैश बड़ा है, देखिए डब्ल्यू डैश हमेशा आइडियल वाला, वहां पी डैश आइडियल था, वहां पी डैश आइडियल था, वहां डब्ल्यू डैश आइडियल है, यहाँ पी बड़ा था पी डैश से, पी डैश देखिए छोटा है लेकिन इसमें डब्ल्यू डैश बड़ा है, यही अंतर होता है दोनों में, मैं उल्टा यही कह रहा था, हो सकता है उस समय ना समझो, अभी समझ गए होंगे जब दोनों सामने आए। तो ये बेसिक बात हुआ। तो फिर, तो फिर ये लिख सकते हैं कि जो लोड लॉस्ट हुआ, लोड लॉस्ट हुआ उठाने में जो कमी आई वो क्या आएगी, तो आएगी डब्ल्यू डैश माइनस डब्ल्यू। हाँ सर बात तो हम समझ, बात तो हम समझ गए कि जैसे उसमें उसमें पी माइनस पी डैश था, देखना जरा यहाँ पे पी माइनस पी डैश था तब पी एफ आया था, आ इसमें डब्ल्यू डैश माइनस डब्ल्यू है तब आपका डब्ल्यू एफ आया। फिर आइडियल कंडीशन से निकाल लेंगे यहाँ पे, for an ideal machine we know, we know, we know, हम बस अब निकालने जा रहे हैं किसका, इसका वैल्यू कैसे, डब्ल्यू तो उठाया गया भार हम जानते हैं और ये ideal machine द्वारा उठाया गया भार हमको नहीं पता है। अगर मशीन आइडियल होती तो कितना उठाती हमको नहीं पता है, तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे डब्ल्यू डैश की वैल्यू निकालेंगे। तो ideal machine we know for, for an ideal machine, ideal machine, किसी ideal machine के लिए हम लोग ये कह सकते हैं कि डब्ल्यू डैश यानी उसके द्वारा उठाया गया भार, चाहे पहले वो लिख लें, जो mechanical advantage जो होता है वो बराबर होगा किसके, velocity ratio के। बात वही है, mechanical advantage क्या होगा ideal machine का, डब्ल्यू डैश बटा उस पर लगाया गया क्या, यानी डब्ल्यू डैश बटा उस पर लगाया गया प्रयास पी, आप बराबर हो जाएगा वी आर, तो आप जानते ही हैं, वी आर तो आप जानते ही हैं। अब यहाँ पर हम लोग डब्ल्यू डैश की वैल्यू यहीं से निकाल लेंगे तो आएगा P into V R, P into V R, ये किसकी वैल्यू है, डब्ल्यू डैश यानी ideal machine द्वारा उठाए गए भार का, जो कि ज्यादा होता है, इसीलिए यहीं से आइए प्रयास है पी जो तुमने लगाया, इसीलिए हम लोग कह सकते हैं इसको नीचे लाएंगे, ये फिर से आ गया, इसलिए, इसलिए डब्ल्यू एफ यानी लॉस्ट इन लोड जो होगा वो तो हम लिख ही चुके हैं कि डब्ल्यू डैश, डब्ल्यू डैश की वैल्यू कितनी आ गई हम लोग के यहाँ नीचे से, P into V R, P into V R यानी, अ, effort into velocity ratio, और माइनस कर देंगे हम लोग क्या, ये वाला।
और ये डब्ल्यू क्या है, ये रियल वाला लोड है जो उठाया गया है मशीन द्वारा, ये डब्ल्यू रियल लोड है और ये पी और बी आर का वैल्यू आइडियल है, क्योंकि आइडियल वाला निकालना मुश्किल होता है इसलिए उसको फार्मूले के रूप में रखा। क्यों नहीं डब्ल्यू डैश रहने दें, ideal machine द्वारा उठाया गया, पता है नहीं ideal machine कितना उठाएगी, इसीलिए इसी तरीके से यहाँ पर तुमने लिखा कि यहाँ पर सर ये क्या होगा, पी और माइनस डब्ल्यू। अब ये क्या था तो कहोगे सर ये पी पी डैश तो सर ideal machine द्वारा लगाया गया प्रयास है, नहीं पता ideal machine कितना प्रयास लगाएगी। Ideal machine जब इमेजिनरी है तो हमको कैसे पता वो कितना प्रयास लगाएगी, लेकिन हम कितना प्रयास लगा रहे हैं वो हम जानते हैं। तो इसलिए ideal machine के प्रयास को बदल दिया गया दूसरे रूपों में जिनको हम नाप सकते हैं। Ideal machine का प्रयास नहीं नाप सकते हैं, लेकिन भार और velocity ratio तो नाप सकते हैं। इसी तरीके से ideal machine द्वारा उठाया गया लोड नहीं नाप सकते हैं, लेकिन जो लगाया गया प्रयास और velocity ratio तो नाप सकते हैं। कैसे velocity ratio आएगा, ऐसा पिछले वीडियो में मैंने बताया कि वो जितना दूरी चलेगा वाई, उधर जितना उठेगा एक्स, उन्हीं के अनुपात को velocity ratio. तो I hope आपको वो दोनों टॉपिक ठीक से क्लियर हो गए होंगे, और क्लियर हो गए हो ना तो कमेंट डालिए जरूर, जबरदस्त तरीके से कमेंट डालिए। जितना जल्दी आपका कमेंट कम आता है मैं वीडियो कम डालने लगता हूँ, आप कमेंट अच्छा डालिए, देखिए वीडियो कैसे आता है। और न्यूमेरिकल सब इसी में क्लियर करा देंगे आज के आज हम आपको। अगर आपने प्रेम बनाए रखा तो बहुत तगड़े से रिवीजन क्लास इतनी तगड़ी दे देंगे कि फिर आपका कुछ कुछ बचेगा ही नहीं इसमें, पूरे सब्जेक्ट में कुछ नहीं बचेगा। दो क्लास ऐसा रिवीजन का लेंगे कि पूरा खत्म हो जाएगा। तो आप यहाँ पर देखिएगा हमने ये दोनों टॉपिक अपना खत्म कर लिया। अब यहाँ पर हम लोग सीधे चलते हैं law of machine पे, उसके बाद आएंगे। जब तक law of machine नहीं पढ़ेंगे तो determination of maximum mechanical advantage और maximum efficiency नहीं जान पाएंगे, वो law of machine से आएगा। अब हमारा जो अगला टॉपिक है वो है law of machine. Law of machine, इसको लेके कई लोगों के मन में अलग अलग भ्रांतियां हैं। Law of machine को लेकर के ना कोई भी ये बात नहीं कहता है जो मैं अभी आपसे बताने जा रहा हूं, वो इसलिए नहीं कहता है कि हो सकता है जानकारी ना हो या हो सकता है एक्सप्लेन ना कर पा रहा हो। सब लोग यही कहेंगे आपसे कि law of machine जो होता है, law of machine जो होता है वो किसी मशीन द्वारा उठाए गए भार और लगाए गए प्रयास के में संबंध होता है। ठीक है सर, कोई मशीन है उसमें, ये बात कभी नहीं बोली सुनी मैंने कि हर मशीन के लिए law of machine अलग अलग होता है। जरूरी नहीं कि law of machine एक चीज है जिसको आप समझें, ये असल में है एक मशीन है उसके लिए law of machine अलग है, एक मशीन का लॉ अलग है, एक मशीन का लॉ अलग है, एक मशीन का लॉ अलग है। कई मशीनें रहेंगी तो उनके अलग अलग लॉ हो सकते हैं। सिमिलर किसी का मैच कर रहा है वो बड़ी बात नहीं है, बट ज्यादातर मशीनों के लिए law of machine अलग अलग होता है। मुख्य बात यह है, कहेंगे सर क्या आप मतलब law of machine क्या है, इसको कहते हैं मशीन का नियम, हिंदी में कहते हैं इसको। और ये बार बार पूछा जाने वाला है कि मशीन के नियम को समझाइए, मशीन का नियम।
नियम क्या है ये सर? मशीन का नियम मैं कहूँगा अभी बताता हूँ ये क्या है, मशीन का नियम क्या है मैं अभी बताता हूँ। तो मैं बस इतना कहूँगा कि मशीन के नियम का मतलब हुआ एक मशीन है, हो सकता है वो एक किलो न्यूटन पर भार दो किलो न्यूटन उठा रही हो, फिर इसको दो कर रहे हैं तो वो तीन हो रहा है, इसको तीन कर रहे हैं तो वो कुछ और हो जा रहा है। यानी कि वो एक निश्चित प्रयास पर, effort पर कुछ निश्चित लोड को उठा रही है। अच्छा, दूसरी मशीन हो सकता है सेम लोड, सेम effort पे ज्यादा लोड उठा दे। तो एक मशीन ना, जब देखा गया कि एक मशीन के उठाए गए, पहले तो परिभाषा मैं लिख दूं इसकी कि मैं, मैंने मशीन का नियम होता क्या है। किसी विशेष मशीन के लिए मैं लिख रहा हूं, किसी, किसी, और ये शब्द मैं हिंदी में भी लिख दूंगा, अभी इंग्लिश में भी लिख दूंगा। किसी विशेष मशीन, किसी विशेष माने सबके लिए अलग अलग होगा, ये मैं किसी विशेष की बात कर रहा हूं। किसी विशेष मशीन, मस, किसी विशेष मशीन, मशीन पर लगाए गए, लगाए गए प्रयास यानी effort, लगाए गए प्रयास यानी क्या effort, और, और उसके द्वारा, उसके द्वारा, उसके द्वारा उठाए गए, उठाए गए भार के बीच, के बीच एक निश्चित संबंध होता है, के बीच एक निश्चित संबंध होता है, एक निश्चित संबंध होता है, संबंध होता है, होता है, जिसे, जिसे, जिसे उस मशीन का, उसी, उसी विशेष मशीन का, जिसे उस मशीन का, जिसे उस मशीन का नियम कहते हैं, नियम कहते हैं, नियम कहते हैं, यानी उस मशीन का नियम कहते हैं, उसी मशीन का। यानी यह संबंध, यह माने प्रयोगों द्वारा पाया गया, प्रयोगों द्वारा पाया गया, प्रयोगों द्वारा देखा गया, देखा गया, गया कि यह संबंध, संबंध रैखिक यानी लीनियर है, रैखिक, रैखिक यानी लीनियर, लीनियर है। कहेंगे सर ये लीनियर क्या है, मतलब आप क्या कहना चाहते हैं? मैथ पढ़े हो बेटा, मैथ पढ़े हो तो तुम जान लो कि अगर, अगर हम लोग यहाँ पर एक्स एक्सिस पर उठाए गए, एक्स एक्सिस पर यदि हम लोग उठाए गए भार को दिखा दें, यानी एक्स एक्सिस पर, सॉरी हाँ एक्स एक्सिस पर भार को दिखा दें और वाई एक्सिस पर प्रयास को, यानी यहाँ पर इस एक्सिस पर, इस एक्सिस पर।
इस एक्सिस पर मैं दिखा रहा हूं किसको, प्रयास को, और इस एक्सिस पर मैं दिखा रहा हूं मशीन द्वारा उठाए गए भार को। यहां लगा हमारा प्रयास यानी effort, effort, और effort को हम लोग किससे दिखाते हैं, पी से, और यहाँ पर भार दिखा दिया हमने डब्ल्यू यानी लोड, यानी ये आपका लोड हो गया मशीन पर। अब एक चीज जानिएगा, यहाँ पे वेट या डब्ल्यू को हमने लोड से दिखा दिया, भार को दिखा दिया, ठीक है ना। लोड मैंने बताया था लोड और वेट में डिफरेंस होता है, तो यहाँ पर लोड वेट सेम है, लेकिन वैसे मैंने डिफरेंस बता रहा। एक मशीन पर जब थोड़ा सा प्रयास लगाया गया तुरंत भार उठ जाता है क्या? कभी ऐसा देखे हैं? एक मशीन पर जैसे ही हम हल्का सा बल लगाएं किसी भी मशीन पर, तुरंत उठ जाता है, कुछ तो वेस्ट कर ही देते हैं। थोड़ी देर बाद कोई लोड उठना शुरू होता है। आप किसी मशीन पर जब प्रयास लगाते हैं तो कुछ प्रयास आपका असफल होता है, उससे मशीन नहीं हिलती है। जब थोड़ी देर बाद प्रयास एक सीमा से अधिक होता है तब भार उठना शुरू होता है, यानी तब वो भार उठाने के काबिल होता है। कहने का मतलब सर कुछ दूर तक तो प्रयास ही बढ़ता है, केवल कुछ दूर तक तो सर प्रयास ही बढ़ता है, और सर उसके बाद भार भी बढ़ने लगता है। यानी कि ग्राफ देखिएगा हमेशा यहां से खींचा हुआ मिलेगा आपको, लेकिन मैं आपको कहां से खींचा हूं, यहां से। समझिए इस बात को, इसका प्रयास का इधर की तरफ बढ़ना यह दिखाता है कि कुछ दूर का प्रयास आपका फर्जी गया, भार में कोई गति ही नहीं है, भार कुछ उठा ही नहीं। लेकिन कुछ देर के बाद, अच्छा ये किसी को इंग्लिश में नहीं समझ में आया, कह रहे हैं कि देयर, इसका पूरे का मतलब जो मैं बता रहा हूं कि there is a certain relationship between the effort and the load of a particular machine and this relationship between the effort and load is known as law of machine. पूरी बात इंग्लिश में मैंने बोल दी, इसको समझ लीजिएगा। मैंने बोला कि there is certain relationship between effort and load of a machine and this certain relationship is known as law of that machine. समझ में आ गई बात मेरी पूरी, इसका इंग्लिश हुआ। अब मैंने माना माना है यहाँ पे, यहां पर हमने क्या देखा कि भाई ऐसा हुआ किसी मशीन का अच्छा लॉ कैसे जानेंगे, हम ये जानना चाहते हैं ना कि किसी मशीन का जब लॉ हमारे पास एक बार आ गया तो हमें एक इक्वेशन मिलेगा और वो इक्वेशन ये बार बार बताएगा कि इसमें कितना प्रयास लगाओगे कितना लोड उठा देगा, इसमें कितना प्रयास लगाओगे कितना लोड उठा, तुरंत बता देगा। यानी हर मशीन का एक समीकरण है, उससे पता चल जाता है कि उस समीकरण में जैसे ही लोड तुम लगाओ किया इतना लोड उठाना है तो तुरंत बताएगा कितना आपको effort लगाना पड़ेगा। या तुमने ये रख दिया कि इतना effort लगाया गया, तुरंत बता देगा कितना लोड उठाना पड़ेगा, ये तुरंत बताता है। बात समझ में आ रही है ना? एक चीज यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि ये यही संबंध है कि कुछ हर मशीन में ऐसा होता है कि कुछ दूर तक तो वेस्ट, और वो वेस्ट क्यों हुआ तो उसी को कहते हैं कि वो आपका फ्रिक्शनल लॉस है। जब आप जानते हैं कि किसी भी रियल मशीन में, किसी भी रियल मशीन में जब आप इधर से खींचना शुरू करेंगे तो कुछ वेस्ट हुआ और वो वेस्ट ही कांस्टेंट आपने और देखा गया कि ये रिलेशनशिप लीनियर है। होने को तो ऐसा भी हो सकता था कि ये यहां से बढ़ना शुरू होता और ऐसे बढ़ने लगता, कहेंगे सर ऐसा हुआ था, करके देखा गया, ये करके देखा गया कि ऐसा नहीं हुआ, बल्कि यहां तक तो W नहीं बढ़ा, लेकिन कुछ देर बाद जब हम लोगों ने प्रयास की वैल्यू को यहां से बढ़ा के P1 किया तो भार बढ़ के यहाँ पे जो भार था वो वहां बढ़ करके क्या देखा गया, P1 प्रयास पर जो भार था वो क्या हो गया, W1 हो गया। यानी प्रयास P1 था तो भार उस समय मशीन W1 उठा रही थी, और जब प्रयास हमने और बढ़ाया और P2 किया उस समय मशीन जो है वो भार W2 उठा रही थी, वो भार W2 उठा रही थी। इसका मतलब समझ रहे हैं आप? इसका मतलब, इसका मतलब है कि दो अलग-अलग डाटा पर हम देखेंगे, हम ऑब्जर्व करेंगे कि अरे यार एक मशीन, छोड़ो ये सब ग्राफ, ग्राफ पे हमने दिखाया गया है, मैंने ग्राफ पे हमने इस चीज को दिखाया है कि P1, P1 effort लगाने पे मशीन ने P2 उठाया, और निकालने का तरीका बता रहा हूं। देखो ये आइडियल है, मैंने बना दिया, होता कुछ यूं है। देखो सच्चाई, जब कोई मशीन हमको दे दी जाए, बोले बताओ इस मशीन का क्या नियम है, तो मैं कहूंगा अच्छा रुको, थोड़ा इस बात को समझना बेटा, अच्छा रुको बता रहा हूं अभी क्या नियम है। तुम करना क्या, सीधे जाना, सीधे जाना, लगाना पी नहीं खिसकेगा, और पी लगाना नहीं खिसकेगा। देखना कि जब हम P1 लगाए हैं, P1 लगाए हैं तो ये मशीन उस समय W1 लोड उठा दी, कहना ठीक है अच्छा, तो P1 पर W1 उठाई है तो P1 लोड पर निशान लगाना कि तुमने कितना किया है, और फिर यहाँ, यहाँ पर P1 लोड पे निशान लगाना, P1 लोड पे निशान लगाना और कहना कि इस पर सर P1 effort पे वो मशीन जो है W1 लोड उठाई है। मैं कहूँगा अच्छा एक बार लोड को थोड़ा P2 बढ़ाओ तो, हाँ सर P2 बढ़ा रहे हैं, अब लोड को सर मशीन मिलेगी तो हम P1 पे कितना उठाई वो तो P1 लगा दे कितना, हाँ उड़ गया, P2 लगाओ थोड़ा और बढ़ाओ तो, हाँ सर, लेकिन P2 जब सर लगाएं तब सर वो थोड़ा लोड पहले की तुलना में और ज़्यादा उठा ली। तो हम कहेंगे सर हम कहेंगे सर इसको हटा, तब सर वो लोड जो है ना W2 उठा ली। यानी सर हम लोग ये कह सकते हैं कि P1 पर लोड W1 था, P2 पर W2 था। जरा सर इनको मिलाएं तो P1 को आगे ले जाते हैं और उसके करस्पॉन्डिंग लोड W2 W1 से मिलाते हैं, और इसी तरीके से सर P2 को आगे ले जाते हैं और उसके करस्पॉन्डिंग लोड W2 से मिलाते हैं। कहेंगे सर ये मशीन जब इन दोनों, ऐसे ही तीसरा भी कर लो, तुम चाहो तो तीन कर लो, तुम्हारे ऊपर नहीं, तुम चाहो तो तीन भी कर लो, और कोई पॉइंट ले लो। सर P3 जब किए ना, P3 जब किए तो उस समय सर ये W3 हो गया। तो इसी तरह से जब तीनों, अब तीन तुमको P1 W1 P2 एक दोनों को जब ऐसे क्रॉस कराओगे, P1 को आगे बढ़ाओ W1 को कहीं कटेंगे एक पॉइंट, P2 कहीं एक पॉइंट, जब ऐसे तीन चार पॉइंट को लिया गया, देखा गया, तो देखा गया कि जब उन सारे बिंदुओं को आपस में मिलाया जाने लगा तो वो कुछ ऐसा बन रहा था, ऐसा। तो पता चल गया तुमको कि अच्छा ये सारे बिंदु एक लाइन में आ रहे हैं, मतलब कि जो संबंध था P और W में वो कैसा आ रहा है। अच्छा मान लो अगर कोई पॉइंट पहला यहाँ है, दूसरा है, तीसरा यहाँ चला जाता, चौथा यहाँ, तो क्या एक लाइन में होते? तब तुम कहते ना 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 वो ऐसे जा रहे हैं, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। जब लगा के लोड मशीनों में देखा गया तो वो लाइन में सब एक लाइन में मिले, और उसी लाइन को जब पीछे बढ़ाया गया तो पता चला कि एक पॉइंट ये है, एक पॉइंट ये है जो यहीं काट दिया, यानी इतना प्रयास लगाने पर, कांस्टेंट सी का वैल्यू इतना लगाने पर, यानी इतना एफर्ट तक तो कोई लोड उठेगा ही नहीं। इसके बाद का ये उठाएगा W1 को और ये W2। यानी इस रेखा का समीकरण क्या होता है बताइए, इस लाइन का इक्वेशन क्या होगा? ये जो लाइन ऐसे झुक रही है उसकी उसकी कोई ना कोई तो ढाल होगी, उस लाइन की कोई ना कोई तो ढाल होगी, और इस मान लो इस ढाल को क्या कह रहे हैं हम लोग ए, और यहां पर कांस्टेंट को कह रहे हैं हम लोग बी। हम सी इसलिए नहीं लिख रहे हैं क्योंकि तुम सी सुने हो, y equal to M X plus C रेखा का समीकरण होता है, उसी से कंपेयर करोगे तो पाओगे कि P1 बराबर जो आया है सर, अगर मैं पूछूं P1 कितना है, यहां पे पूछूं कि P1 कितना है, तो कहूंगा अच्छा सर P1 आप पूछ रहे हैं, तो सर ये कैसे P1 आएगा? तो मैं कहूंगा यार देखो P1 में एक चीज तो कंफर्म है कि P1 में B है और प्लस ये है, दोनों को जोड़ूंगा तो मैं कहूंगा P1 में सर यार सर एक काम करिए, पहले तो B लीजिए, B होगा आप प्लस, तो कहेंगे प्लस कितना होगा, तो ये कितना है सर, कहेंगे सर अगर इसकी ढाल A है, A है इसकी ढाल, ध्यान समझना, इसकी ढाल यदि ये है, हमको ये पता करना है कि P1 बराबर क्या होगा। मान लो P1 बराबर हम पूछें, तुम कहोगे सर यहाँ से B तो फिक्स है, अब प्लस ये भी, आ ये जो है सर इसके बराबर है, यहाँ से यहाँ तक के बराबर है। कहोगे सर ये कितना होगा, तो मैं कहूँगा अगर tan अल्फा लिया जाए, tan अल्फा, tan अल्फा लिया जाए यहाँ पे, ये ए एंगल नहीं है, ये ध्यान रहे, ये एंगल नहीं है, ये थीटा एंगल है। रुको एक मिनट, यहाँ का एंगल मान लो तुम थीटा है और यहाँ पर भी ये क्या है, थीटा है। तो कहोगे सर ये tan थीटा अगर हम लोग लें तो होगा दिस बाई दिस, और ये सर है W1, यहाँ से यहाँ तक क्या है, W1 है। तो तुम कहोगे सर ये अगर यहाँ से यहाँ तक W1 है तो ये कितना होगा सर, ये वाला, तो tan थीटा बराबर दिस बाई दिस, यानी दिस बराबर अगर tan थीटा यहाँ से ले लें हम लोग, tan थीटा बराबर, तो कहोगे सर ये जो है ना यही तो है सर ये वाला। तो मैं कहूँगा चलो मान लो इसको कुछ तुमने मान लिया और ये लंबाई को मान लेते हैं हम लोग L1, ये एल एल वन मान लेते हैं, तो ये होगा L one by W one, यही ना, यानी एल वन की वैल्यू कितनी हो गई, तो कहेंगे W one W one tan theta होगी, यानी सर ये B होगा plus W one tan theta. अब याद करो P1 बराबर ये B प्लस ये W1 तो ठीक है, लेकिन tan थीटा को रेखा की प्रवणता या ढाल कहते हैं, और tan थीटा बराबर ही हम मान ले रहे हैं a, tan थीटा बराबर, थीटा बराबर नहीं, tan थीटा बराबर a, तो यानी a भी एक कांस्टेंट हुआ, थीटा तो फिक्स है हर जगह, यानी tan थीटा भी फिक्स होगा, यानी a फिक्स होगा। तो आपको मशीन के एक P1 का वैल्यू मिला, P1 आपने लोड लगाया था W1, तो आपको पता चला कि P1 W1 तो आपको पता है, लेकिन सर हमको B और A नहीं पता है। तो मैं कहूंगा कोई दिक्कत नहीं, फिर P2 भी ले लो, P2 बराबर कितना होगा, तो कहोगे सर P2 बराबर सर B तो होगा प्लस ये, अब B तक तुम गए तो B अब प्लस सिमिलरली P2 बराबर B या प्लस ये, अब ये क्या होगा, तो ये कहोगे कि सर यहां से आगे चले जाइए, ये ये इसके बराबर होगा, इसके अब बड़े त्रिभुज में थीटा लोगे तो दिस बाई दिस, और यहां से ये W2 है तो ये कैसे पता चलेगा, तो W2 tan थीटा होगा ये, अब वही क्या है tan थीटा का वैल्यू A है, तो यहाँ पर ये W2 A हो जाएगा। अब एक बात बताओ, तुम ही ने तुम ही ने एक मशीन में ऐसा किया कि एक बार P1 लगाया था तो W1 उठा था, P2 लगाया था तो W2 उठा था। तो आप कहेंगे सर P1 बराबर हमने देखा कि ग्राफ पर जब इनको उतारा, जब P1 और W1 के बीच में ग्राफ खींचा तो वो लाइन मिली, और वो लाइन मिली तो हम लोग जानते थे कि वो लाइन का इक्वेशन जो होता है, y एक्सिस पर कोई चीज होती है y, तो होता है mx प्लस सी।
Y is equal to M X plus C. तो इसी तरह P1 बराबर W1 tan theta plus B और W1, W1 A plus B और W2 A plus B, क्योंकि सर tan थीटा A दोनों में रहेगा। और सर P1 का वैल्यू पता है हमको, P2 का वैल्यू पता है, W1 W2 पता है, तो क्या नहीं पता है, B और A। तो मशीन के नियम के दो constant A and B B are constant, constant, constant for a machine. Machine ये किसी मशीन के लिए क्या है, दोनों कांस्टेंट है। कहेंगे सर उस मशीन का कांस्टेंट कैसे पता चलेगा, तो मैं कहूंगा अच्छा ऐसे पता चलेगा कि तुम P1 की वैल्यू रख दो और W1 की रख दो, तुमने लगाया है, फिर P2 की रख दो, W2 की रख दो, तो केवल क्या बचेंगे, BA और BA दोनों इक्वेशन से एक इक्वेशन ये हम तुमने प्राप्त किया, ये दो प्राप्त किया, और इन्हीं दोनों के इक्वेशन की मदद से from from two two above equation above equation A and A and B can be can be found, यानी A और B का मान आसानी से निकाला जा सकता है। कैसे? अरे नहीं जानते हो यार, P1 जब रखोगे तो मान लो कोई वैल्यू है, जैसे मान लो तुमसे मैं बोलूं 6x plus two y बराबर मैंने बोल दिया 8 और 3x plus five y बराबर लिख दिया 10, तो x और y की वैल्यू नहीं निकाल लोगे। एक रहता तो नहीं निकाल पाते ना, x पता चलता y, लेकिन अब तुम कर सकते हो, इसमें दो से गुणा कर दोगे, ये भी बदलेगा, कट जाएगा, फिर y निकल जाएगा, फिर x निकल जाएगा। इसीलिए जब तुमको a और b दोनों निकालना है तो दो समीकरण की जरूरत पड़ी। मैंने दो बार क्यों लोड लगवाया, ताकि मैं मशीन का नियम पता कर सकता हूं। मैंने यहाँ पर मशीन के नियम पता करने के लिए दो एक्सपेरिमेंट किए, क्योंकि मशीन के नियम में दो अननोन थे, एक मशीन का जो ढाल जा रहा था और दूसरा उसका कांस्टेंट जा रहा था। एक चीज क्लियर रही है कि किसी मशीन के लिए यहां से ए और बी की वैल्यू जब एक बार आ गई तब मशीन का नियम, then then law of machine क्या हो जाएगा, लॉ ऑफ मशीन क्या हो जाएगा, तो मैं कहूंगा कि लॉ ऑफ मशीन जो हो जाएगा वो हो जाएगा P is equal to किसी मशीन द्वारा उठाया गया भार, वो हो जाएगा AW प्लस, कहेंगे सर अब तो हमको उस मशीन का A और B पता चल चुका है, उस मशीन का A और B तो पता चल चुका है, और जब किसी मशीन का A पता हो B पता हो तो हम लोग केवल प्रयास लगा के कितना W लगेगा वो पता कर सकते हैं, और W अगर पता हो तो कितना प्रयास करना पड़ेगा वो भी हम पता कर सकते हैं। ये बातें हो सकता है आपको थोड़ी सी अटपटी लगी हो समझने में, बट मेरा यकीन करिए जबरदस्त थी, ठीक है ना, जबरदस्त चीज थी ये, आपको यहां से समझ में आ जाएगा। तो हमने दो काम किए, एक तो हमने आपसे पहले बताया कि किसी विशेष मशीन के effort और उसके उठाए गए भार के बीच एक निश्चित संबंध होता है। निश्चित मतलब हो सकता है किसी मशीन के लिए ए अलग हो जाए, ए अलग होने का मतलब ये tan थीटा की वैल्यू बदल जाए, थीटा बढ़ जाए। हो सकता है किसी मशीन में ऐसा होता कि एक पॉइंट यहाँ आता, दूसरा पॉइंट यहाँ आता, तो उसकी ढाल बदल जाती और वो और नीचे काटता यहाँ, यानी उसका बी भी अलग होता, उसका ए भी अलग होता। तो असल में मैंने बोला क्या, किसी विशेष मशीन पर लगाए गए प्रयास और उसके द्वारा उठाए गए भार के बीच एक निश्चित संबंध होता है जिसे उस मशीन का नियम कहते हैं, और प्रयोगों द्वारा देखा गया संबंध रैखिक होता है। हमने उसके लिए एक मशीन के लिए P1 load पर भार W1 उठाया और P2 load पर भार W2 उठाया, और P1 और W1 के बीच में ये संबंध रखा, उससे P1 और W1 पता है, P2 मान लेते हैं कि B कांस्टेंट है और A भी कांस्टेंट है, तो उन दोनों समीकरणों की मदद से हमने उस मशीन का A और B निकाल लिया, और A और B निकलने के बाद जो मशीन का नियम आया हुआ आया P बराबर AW प्लस B, जो कि एक रेखा के समीकरण जैसा है mx प्लस C। M यानी प्रवणता यानी tan थीटा वहां भी होता था, यहाँ A ढाल का काम कर रहा है, B कांस्टेंट का काम। अच्छा मैं ये कहूं कि किसी मशीन में उठाया गया भार W जीरो है, तो इसका मतलब ये जीरो होगा तो P B के बराबर होगा, तब भी P की कुछ वैल्यू होगी। तुम समझो यहाँ पर जैसे ही तुम यहाँ W का वैल्यू जीरो करोगे, यानी यहाँ से यहाँ तक W1 है, यहाँ से फिर W2 है, लेकिन W अगर जीरो भी हो जाए तब भी रेखा पर अगर तुम सोचो, रेखा पर यहाँ गए तो P इतना है और W यहाँ है, लेकिन रेखा पर तुम इतना नीचे चले गए, देखो मैं पूछूं कि W बराबर कुछ है तो बताओ P कितना होगा, मैं W बराबर कुछ लिया ऊपर चला गया तो P सर कुछ आया, लेकिन सर W बराबर जब जीरो किया तब भी P बराबर कुछ आया, तो आ तो रहा है उसी कांस्टेंट के बराबर। जब W बराबर जीरो किया तभी P बराबर कुछ आया, इसका मतलब जो जो B है ना वो वो प्रयास है जो W में कोई योगदान नहीं दे रहा है। इफ मैं लिख दे रहा हूं यहाँ पे, ये तो नियम हो गया यार, if if W is equal to zero then P is equal to मैं लिखूंगा B, और यही B क्या है, यही B वो प्रयास है जिससे कोई भार नहीं उठा, इसका मतलब यही क्या है, फ्रिक्शनल लॉस है PF। क्यों? वो प्रयास चला गया व्यर्थ जिससे कोई भार नहीं उठा, यानी P बराबर B हो जाएगा, यानी इस केस में W जीरो कोई भार नहीं उठा, तो ये जो बिना भार उठाए भी आपने कुछ लोड लगा दिया, ये जो एफर्ट आपने बिना भार उठाए भी आपने जो एफर्ट लगा दिया, वही क्या होता है, PF, यानी फ्रिक्शनल लॉस होता है। क्लियर है बात पूरी यहाँ पर? तो आपको किसी मशीन के नियम ने आपने जान लिया कि P बराबर ए डब्ल्यू बी होता है, वेयर ये A भी एक कांस्टेंट है मशीन के लिए, B भी। कहेंगे सर इतना बवाला आप बतिया दिए, अब ये भी बता दीजिए कि कैसे किसी मशीन का नियम निकालेंगे, ठीक है ना। तो निकाल के हम सब आपको दिखाते हैं, केवल वही क्यों, पीछे का पूरा इसको पूरा दिमाग में रखिएगा, तभी आप और आगे की चीजें निकाल पाएंगे। हम मशीन का कांस्टेंट निकालना भी आपको बताएंगे, पूरा हम कांस्टेंट निकालना आपको मशीन का बताएंगे। बात समझ आ रही है ना?
अब इसी machine के नियम से, machine का नियम ध्यान रखना यही है, बस हर machine के लिए A and B are different different for different machine, और ये मस्ट नहीं है, may be different, may be same different machine. और ये बात आपको समझनी पड़ेगी कि हर machine के लिए ए और बी की वैल्यू अलग होती है, ठीक है ना। इसीलिए हर machine में जरूर नहीं कि पी उतना लगाए तो उतना ही बाहर उठे, क्योंकि ए भी बदलेगा तो उठाएगा, बाहर भी बदल जाएगा, समझ गए। तो यहां से हमको machine का नियम भी क्लियर हो गया। अब हम लोग अगली चीज पर बात करने वाले हैं। इसी machine के नियम पर आधारित एक चीज है maximum mechanical advantage. Maximum, अगला हेडिंग बना लीजिएगा, maximum mechanical advantage of a machine, mechanical advantage advantage of a machine. एक machine के लिए maximum mechanical advantage कितना होता है? देखो कोई चीज पढ़ रहे हो ना तो एक ही बार पढ़ के वारा न्यारा कर दो, दोबारा उसको ना देखना पड़े। मेरा यही सिद्धांत है जिंदगी में। कोई चीज जब पढ़ रहे हो, आज देखो तुम ठीक से इंग्लिश नहीं पढ़े, ठीक से मैथ नहीं पढ़े, दिक्कत दे रहा था, पढ़े उस समय भी पास हो गए थे लेकिन दिक्कत दे रहा था। ऐसा पढ़ो कि एक ही बार में वारा न्यारा कर दो, दोबारा उसको पढ़ना ही नहीं पड़े, तब तो जीवन में आगे चले जाओगे, नहीं तो हर कुछ जीवन में कुछ ना कुछ छूटा रहेगा तो दिक्कत आएगी। Maximum mechanical advantage of machine, यानी किसी machine में maximum mechanical advantage क्या होता है, तो उसके लिए हम जानते हैं, we know that, यानी हम जानते हैं क्या, तो हम लोग जानते हैं उसके लिए कि mechanical advantage, यानी mechanical advantage नहीं समझे, यांत्रिक लाभ फायदेमंद होता है यार। यांत्रिक लाभ द्वारा हम, यांत्रिक लाभ क्या बताता है, डब्ल्यू बाई पी बताता है, यानी कम प्रयास में यदि हम ज्यादा भार उठाते हैं तो mechanical advantage अच्छा मिलता है। हम चाहते हैं कि हम कम प्रयास करें, एक उंगली हिलाएं और उधर घर गिर जाए, ये ना हम चाहते हैं। तो हमारा कहने का मतलब है mechanical advantage ज्यादा रखना चाहते हैं, तो mechanical advantage कब किसी machine का बढ़िया मिल सकता है, उसके लिए क्या होना चाहिए, तो मैं बताता हूं। हम लोग जानते हैं, हम we know that this and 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 एक चीज और हम जानते हैं क्या, कि P is equal to A W plus B होता है, होता है ना। यानी यहां से हम लोग जानते हैं, इसलिए mechanical advantage, किसी machine का नियम तो यही है भाई, तो हम लोग mechanical advantage बराबर W बाई, यहाँ P की वैल्यू यहाँ पर रख रहे हैं, P का ये वैल्यू पुट कर रहे हैं नीचे, यही यहाँ से ला रहे हैं, ठीक है ना, A W और प्लस हमने रख दिया B। अब यहाँ पर हमने mechanical advantage का maximum वैल्यू के लिए ऊपर नीचे दोनों में W से हम लोग क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो हम लोग कहेंगे ऊपर भी W से डिवाइड कर दिए, नीचे भी A W बाई W कर दिए, प्लस B बाई B W हो जाएगा। यहाँ से, यहाँ से आप देखिएगा बचे, क्योंकि यहाँ पे हमने संकेत दे दिया कि क्या किया हमने, यहाँ पर हमने क्या किया वो मैं लिख दूं, हाँ, डिवाइडिंग, डिवाइडिंग बाई डब्ल्यू, यानी डब्ल्यू से दोनों साइड में हमने डिवाइड कर दिया, यानी न्यूमरेटर में भी डिनोमिनेटर में भी। तो यहाँ से हमारा वैल्यू क्या आएगा mechanical advantage का, ऊपर आया वन अपॉन ये ए और ये कट जाना, ए प्लस बी बाई। अब कहेंगे सर ये तो आपने समझ गए यहाँ पे कि ये होता है। अब एक चीज बताइएगा, यहाँ पर हम चाहते हैं कि mechanical advantage ज्यादा से ज्यादा हो, तो फिर ये नीचे वाली चीजें कम से कम होनी चाहिए। किसी मशीन का कंस्ट्रेंट है वो ए और बी, और नीचे डब्ल्यू बचा। अब एक चीज यहां पर समझिएगा, यदि किसी मशीन से आप बहुत ज्यादा भार उठा रहे हैं, अब बी क्या है, वो पीएफ था ना, पीएफ छोटा सा effort लॉस होता है। यहां पर मैं लिखूंगा चूंकि, चूंकि बी की तुलना में, यानी बी की तुलना में, तुलना में उठाया गया भार डब्ल्यू ज्यादा होता है, ज्यादा होता है, इसलिए हम लोग लिख सकते हैं कि B by W is almost equal to क्या कर सकते हैं, अरे यार ये बहुत छोटा रहे, खूब बड़ा रहे, खूब ज्यादा रहे। अब बी क्या था, फ्रिक्शनल लॉस पीएफ था, यानी किसी मशीन पर लोड लगा तो थोड़ा सा जो लॉस चला जाता है वही बी है। अरे उठाया गया भार बहुत ज्यादा होता है उसकी तुलना में, बात समझ रहे ना, इसलिए ये क्वांटिटी बड़ी कम हो जाती है। तो मैं ये कह सकता हूं यहाँ पे क्या कि mechanical advantage ज्यादा रखने के लिए हमें असल में केवल ए का मान, क्योंकि ए प्लस यहाँ पर उसका वैल्यू जीरो रखेंगे तो वन बाई ए में। और अब हम लिख सकते हैं इसलिए, इसलिए फॉर, फॉर यानी बी की तुलना में डब्ल्यू बहुत ज्यादा होता है, यानी B A W is very high as compare to B, that is why B by W can be, यानी नेग्लेक्टेड या जीरो कह सकते हैं। बराबर नहीं लिखा हूं, ये, ये है सिमिलरली, मतलब लगभग बराबर zero. For, for higher, higher mechanical advantage A, A of machine, machine, machine should be, should be क्या, ए का वैल्यू खूब कम कर दीजिए, mechanical advantage क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, यानी ए शुड बी मिनिमम। यानी मशीन का जो ए आया था ना कांस्टेंट, वो यदि कम होगा तभी क्या होगा यहां पर, यानी एम मैक्स के लिए क्या होगा, एम मैक्स के लिए जो ये वैल्यू एम मैक्स क्या होगा, when A is a minimum. और ए मिनिमम से आपको पता भी चलेगा, आप देखेंगे ए का कम होने का मतलब टेन थीटा का कम, देखो हमारा काम हो गया है, मैं इतना पढ़ा ले रहा हूं तब तक तुमको समझ में आ रहा होगा, लेकिन जैसे ही मैं उसको ग्राफ पे लाऊंगा तुम परेशान हो जाओगे। एक बार लोग ग्राफ खींचते हैं, मैं बीस बार ग्राफ खींचूंगा और तुमको ग्राफ से फेमिलियर बना दूंगा। ये बताओ, एक, एक लाइन ऐसे गई है, एक लाइन ऐसे गई है, तुम बता सकते हो किसका ए ज्यादा है? तो तुम कहोगे कि सर इसका ए ना, इसका ए दिख रहा है ये है, और सर इस मशीन का, इस मशीन का ए ये है, यानी तुमको पता चला कि सर इसका ए एक ये है टेन थीटा, इसका टेन थीटा ये है, और सर ये जो दूसरी लाइन गई है किसी और मशीन की वो यहाँ पे टेन थीटा इसका ए है। बताओ किसका ए कम है, तो देख रहे हो सर इसका ए कम है, तो जब जिसका ए कम होगा और अगर ये सेम ही सेम जगह से जाएं, चलो मैं एक और चीज दिखाता हूँ, कलर चेंज करते हैं। चलो एक मशीन है जो, चलो दोनों को एक ही पर ला देते हैं, ठीक है। तो यार रुको एक मिनट, एक सेकंड, सिंपल थोड़ा सा ऐसे समझो। एक मशीन है जिसका यहां से ये गया हुआ है और दूसरी मशीन उसी जगह से गई है, थोड़ा ऐसे गई है, ठीक है ना। अब तुम कहोगे कि सर एक मशीन का झुकाव आपको, एक मशीन का झुकाव यहाँ से आपको ज़्यादा दिख रहा होगा और दूसरी मशीन का कम। मान लो इसका क्या है ए वन है और इसका झुकाव क्या है ए टू, ठीक है ना। मैं कहूँगा सेम effort, अगर हम लोग यहाँ पे कोई एक effort ले रहे हैं सेम, यानी हमने एक सेम effort लिया दोनों का, हम यहाँ पर effort दोनों का ले रहे हैं क्या, यहाँ तक तो लॉस हो गया दोनों में, लेकिन यहाँ तक यदि मैं लूँ कि P1 effort पर कौन ज़्यादा लोड उठाया है, तो मैं कहूँगा ज़्यादा लोड किसने उठाया, एक इसको टच करेगी लाइन, एक इसको, दोनों को टच करेगी ना। तुम पाओगे कि ये जो ऊपर वाली मशीन, तुम पाओगे कि जो ये ऊपर वाला एक इस लाइन का, ये भी एक, ये किसी मशीन का, ये मशीन वन मान लो है और ये मशीन क्या है टू है। तुम कंपेयर करो जरा तो पाओगे कि इसके द्वारा उठाया गया भार मान लो अगर W है, W1 है, और यही लाइन जब आगे मतलब सेम सेम आपका इस पर अगर इस मशीन का देखो तो इसने भार कितना उठाया है W2, और जाहिर सी बात है यहाँ पे W2 ज्यादा है किससे, W1 से। इसका मतलब समझ रहे हो, जिसका A ज्यादा था, A ज्यादा था वो भार कम उठा पाएगा, उसकी दक्षता उसका देख लो, A जिसका ज्यादा है माने इस वाले मशीन का, वो कम लोड उठा पाया, और जिसका A कम है वो ज्यादा लोड उठा पाया। तो देख भी रहे हो, अगर तुमको mechanical advantage, mechanical advantage maximum है तो ए को कम रखना पड़ेगा, और mechanical advantage ज्यादा होने का मतलब डब्ल्यू का ज्यादा होना, यानी उठाए गए भार का ज्यादा होना। यानी तुम यहां पर एक चीज समझे कि mechanical advantage ज्यादा होने का मतलब डब्ल्यू का ज्यादा होना, और हम देख भी रहे हैं कि mechanical advantage ज्यादा तभी हो रहा है जब ए का वैल्यू क्या हो रहा है कम, माने मशीन का कंस्ट्रेंट घट रहा है। तो देखो इतना चीज तुम जब रिलेट कर करके पढ़ोगे।
तो कोई चीज कैसे छूटेगी, कितना टेढ़ी जाएगी। तुमसे तो खाली इतना पूछेगा कि मशीन का नियम क्या है, बता देना निश्चित संबंध होता है, और अगर दो, दो अलग अलग प्रयासों पर दो अलग अलग भार उठाए जाएं तो उनकी मदद से कांस्टेंट ए और बी की वैल्यू निकाली जा सकती है, तब मशीन का नियम जो होगा पी बराबर ए डब्ल्यू प्लस बी होगा। खत्म हो गया मशीन का नियम, इतना ही तुमको लिखना होता है। लेकिन तुम देखो कि तुम और क्या क्या कर सकते हो। किसी मशीन का अधिकतम एडवांटेज लेने का मतलब है उसके ए का मिनिमम होना, ठीक। तो ये तो mechanical advantage हम मशीन का ज्यादा किए। तो एक टॉपिक अभी हुआ क्या, अभी एक टॉपिक समझा हमने कि maximum mechanical advantage of a machine. हो सकता है चीजें इतने डिटेल में नोट्स में ना मिले, तो नोट्स अपने से बना रहे होंगे तो अच्छी बात है, चाहे उसी नोट्स में नीचे इसको नोट कर लीजिएगा। अब mechanical advantage maximum की है, अब दूसरा चीज और मैक्सिमम कर लेते हैं, maximum efficiency of a machine, maximum efficiency of a machine. Numerical तो आज क्लास में लग रहा नहीं हो पाएगा, अगला क्लास ले लेंगे। Efficiency ऑफ ए, आपको मैं चैलेंज करता हूं, आप कहीं पर जाइए मशीन चैप्टर पढ़िए कहीं भी यूट्यूब पे, और देखिए कि कितना विश्लेषण करके पढ़ाया गया। कारण है कि अगर किसी चीज को हल्का हल्का ऐसे जानोगे, पूरा रिसर्च नहीं करोगे तो वो भूल जाएगी, और रिसर्च किए रहोगे तो नहीं भूलेगी। समझ रहे हो बात को? बस इतना ही अंतर होगा। Maximum efficiency ऑफ मशीन यानी efficiency बढ़ाना है। अब efficiency बराबर हम लोग जानते हैं वी नो, हम लोग efficiency बराबर क्या जानते हैं, वी नो क्या, तो ईटा इज इक्वल टू होता है mechanical advantage अपॉन क्या होता है, velocity ratio. ये हम जानते हैं, इस चीज को हमने पहले देखा। यानी यहीं से अगर हम लोग लिख दें जो चीजें हम लोग जानते हैं उसी के बल पर, तो हम लोग लिख सकते हैं mechanical advantage की वैल्यू तो हम लोग अभी थोड़ी देर पहले निकाले थे, ये मैकेनिकल, इसको ऐसे कर लो, दो टुकड़ों में बांट दो, mechanical advantage को अलग कर लो, I into one by V R को, velocity ratio को अलग कर लो। यहां से mechanical advantage की वैल्यू तुम अभी अभी निकाले हो, ऊपर W बाई पी से W को डिवाइड करके अभी निकाले हो कि mechanical advantage की जो वैल्यू होती है वो one by one by A plus B by W होती है mechanical advantage की वैल्यू, और उसमें से बी बाई डब्ल्यू को नेग्लेक्ट किए थे। चलो अभी हम नेग्लेक्ट क्यों करें, इंटू क्या हो जाएगा one by V R, one by V R, यानी यहां पर अगर हम लोग लिखें वन बाई वी आर, यही तो वैल्यू है, क्लियर है ना। अब एक चीज जान लीजिएगा, बी बाई डब्ल्यू को यदि फिर हम लोग जीरो करें तो हम लोग since since B by W is almost equal to zero, यानी यहाँ जीरो हो जाएगा तो यहाँ नीचे बचेगा ए और इंटू वी आर, यानी अधिकतम efficiency के लिए किसी मशीन का ए इंटू velocity ratio का मान, ए इंटू velocity ratio का मान अधिकतम होना चाहिए या मिनिमम होना चाहिए। यानी efficiency अच्छी चाहिए तो ए को भी कम रखो और velocity ratio के गुणनफल को कम रखो। यानी किसी मैं for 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 better, better efficiency, better efficiency, efficiency A into, A into V R must be, must be minimum, यानी इन दोनों की वैल्यू को कम से कम होना चाहिए। क्लियर है पूरी बात? यहाँ पे पूरी बात क्लियर है। तो यहाँ से आपको पता चला कि भाई क्या क्या होता है, इनकी पूरी कहानी हमने आपको समझा दी। अब अगली क्लास में, आज पिछली दो क्लास से हम लोग जो जो चीजें पढ़ रहे हैं ना, उन सब पर न्यूमेरिकल धड़ाधड़ मैं कराऊंगा, और वो ऐसे न्यूमेरिकल होंगे जो एग्जाम में धड़ से आएंगे। और जितना कंसेप्ट पढ़े हो, कहीं कोई कंफ्यूजन रही हो ना, तो उस क्लास में निश्चित रूप से आपकी दूर हो जाएगी। ये सब आप देखिए पूरा, ये सब पूरा जो पढ़े हो ना, वो सब निकल के आप समझ लोगे, ठीक है ना। आज हमने क्या क्या देख लिया, एक बार सरसरी निगाह से देख लेते हैं हम लोग, सरसरी निगाह से देख लो जरा आज के क्लास में हमने क्या क्या देख लिया, तुम देखोगे तो तुमको पता चलेगा क्या हमने देखा। क्या देखो, ये सब तो पहले ही हो चुका था। लॉ ऑफ मशीन आज क्लियर हुआ। उसके बाद ये सिंपल एंड compound machine पहले ही बता चुका था, पहले ही लेक्चर में। डेफिनेशन ऑफ ideal machine, ये चीज, ये टॉपिक, इसके बारे में बाद में बात करेंगे अभी। reversible and self locking बाद में बात करेंगे। Effort loss in friction खत्म, Load loss in friction खत्म, determination of maximum mechanical advantage यानी एम एम एक्स का वैल्यू खत्म, maximum efficiency खत्म, सारा चीजें खत्म हो चुकी हैं। इसमें बस एक पार्ट बचा है और ये इसका पार्ट है नहीं, वो नीचे वाले का पार्ट है, अभी आ जाएगा बाद में। इन सबको समझ गए हो, इन पर न्यूमेरिकल अगले लेक्चर में, फिर अगले लेक्चर से मशीन का ये वाला पार्ट स्टार्ट हो जाएगा। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत।